आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं पांच ऐसे Open Access जर्नल जो आपसे पेपर एक्सेप्ट होने के लिए APC चार्ज नहीं लेते हैं। ठीक है, इससे पहले हम डिस्कस करते हैं कि Open Access जर्नल होता क्या है। बेसिकली पब्लिशिंग ऑप्शन के बेस पे किसी भी जर्नल को तीन कैटेगरी में बांटा जा सकता है। फर्स्ट है हाइब्रिड मोड है, सेकंड है ओपन एक्सेस मोड है, थर्ड है सब्सक्रिप्शन मोड। ठीक है, तो basically open open access mode होता क्या है, जैसे आपने किसी जर्नल में ओपन एक्सेस जर्नल में अपना पेपर डाला, वो एक्सेप्ट हो गया। एक्सेप्ट होने के बाद वो जर्नल आपसे कुछ APC charge, article processing charge का डिमांड करता है कि पब्लिश होने, पेपर पब्लिश होने के लिए। ठीक है, और दूसरा है सब्सक्रिप्शन मोड, जिसको हम नॉर्मली ट्रेडिशनल पब्लिशिंग मोड के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या होता है कि जैसे आपने अपना पेपर किसी जर्नल में डाला और एक्सेप्ट हो गया, तो एक्सेप्ट के बाद उसका लाइसेंस जर्नल को चला जाता है। मतलब आप उस पेपर को फिर किसी अपने दूसरे रिसर्चर फ्रेंड को वैसे डायरेक्टली नहीं दे सकते। मतलब उसके लिए क्या प्रोसेस होगा कि जैसे आपका कोई फ्रेंड है सेम टॉपिक में काम कर रहा है, तो उसको उस पेपर की ज़रूरत है, तो वो क्या करेगा, जिस जर्नल में पब्लिश हो उस जर्नल पे जाएगा और उनसे कुछ पैसे पे करके उनसे वो पेपर परचेज़ करेगा, या फिर उस जर्नल की सब्सक्रिप्शन लेके उसको वो पेपर मिलेगा। ठीक है, अब हाइब्रिड मोड में क्या होता है, हाइब्रिड मोड में दोनों ऑप्शन आ जाते हैं, ओपन एक्सेस और सब्सक्रिप्शन। आप देखिए कि आज के टाइम में क्या है, हाइब्रिड मोस्टली जर्नल आप मोस्टली जो जर्नल है वो आपको हाइब्रिड मोड मिलेंगे। उसमें जब आप अपना आर्टिकल सबमिट करेंगे तो उसमें दोनों ऑप्शन दिया जाएगा कि आप ओपन एक्सेस के थ्रू अपना पेपर पब्लिश करवाएंगे या सब्सक्रिप्शन मोड पे पब्लिश कराएंगे। ठीक है, तो मोस्टली जर्नल एल्सेवियर्स और स्प्रिंजर के आपको मिल जाएंगे। ओपन एक्सेस में भी आपको काफ़ी सारे पब्लिशर है जो ओपन एक्सेस मोड में पेपर पब्लिश कराते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एम्स एक्सप्रेस है, हिंदवी है और एम डी पी आई, ये प्योरली Open Access जर्नल है। मतलब इसमें अगर आप पेपर पब्लिश करा, कराना चाहते हैं तो आपको कुछ अमाउंट पे करनी पड़ेगी। ठीक है, आफ्टर एक्सेप्ट होने के बाद ये अमाउंट पे होती है, रिजेक्ट होने पे कोई अमाउंट पे नहीं की जाती। ठीक है, सब्सक्रिप्शन मोड में आपको बहुत कम जर्नल मिलेंगे जो केवल सब्सक्रिप्शन मोड में होंगे, मतलब हाइब्रिड में चले जाते हैं। हाइब्रिड में दोनों ऑप्शन खुले रहते हैं आपके पास। ठीक है, अब हम बात करते हैं ऐसे पांच जर्नलों की जो आपके मतलब ओपन एक्सेस जर्नल है, बट ये आपसे कोई भी APC चार्ज नहीं लेते हैं। तो फर्स्ट जर्नल है अपना journal of ocean engineering and science. Actually ये एस सी आई और स्कोपस इंडेक्स जर्नल है। इसका इम्पैक्ट फैक्टर है four point eight zero three. इसका एक्चुअली क्या है कि आफ्टर एक्सेप्टेंस ये इसका जो APC चार्ज पे करता है वो संघाई यूनिवर्सिटी इसका APC चार्ज पे करती है। तो इसके लिए ऑथर को या एनी को ऑथर को कोई भी APC चार्ज नहीं देना पड़ता है। ठीक है, तो इसमें आप मैथमेटिक या इस ओशियन इंजीनियरिंग से रिलेटेड पेपर सबमिट कर सकते हैं। सेकेंड है अपने पास Mathematicki Vesnik करके एक जर्नल है। इसमें ये Open Access जर्नल है, ये भी इसका जो इंडेक्सिंग है इस ये ई एस सी आई और स्कोपस इंडेक्स जर्नल है। थर्ड है अपने पास Journal of Numerical Analysis and Approximation Theory, ये Scopus and A M S and Math Scinet, इसके अलावा भी दो चार इंडेक्सिंग और है इसकी। ठीक है, इसका आ, मैं लिंक में इन सभी जर्नल के आ, लिंक दे दूंगा, तो आप उस पर और अच्छे से चेक कर सकते हैं। ठीक है, और फोर्थ जर्नल है अपने पास Yugoslav Journal of Operation Research, ये आपका स्कोपस इंडेक्स जर्नल है। फिफ्थ जर्नल है आपके पास, ये है आपका Journal of Linear and Topological Algebra, ये नॉन स्कोपस है एंड ये मैथमेटिकल रिव्यू में इसकी इंडेक्सिंग है।